हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ स्टूडेंट्स और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के संस्थान में सदैव ओपन रहने वाली पेड legal internship के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। इस internship में आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ के हिसाब से स्टाइपेंड भी मिलेगा। ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि लॉ ग्रेजुएट्स और लॉ स्टूडेंट्स के लिए स्टार्टिंग में सीखने के बहुत कम चांसेस मिलते हैं और यहाँ पर आपको सीखने के साथ-साथ स्टाइपेंड भी मिलेगा। ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसके बारे में जानने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी प्रकार के legal updates, legal jobs information और AIBE Exam प्रिपरेशन करने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए और लॉ स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर जो, अ, एक प्रकार से legal internship निकली हुई है उसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों ये जो legal internship है सीसीआई अर्थात कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में निकली हुई है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर ये जो legal internship है इसके लिए आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और ऑफलाइन फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको यदि अप्लाई करना है तो आपको C C I dot G O V dot in इस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। उसके बाद उसके internship में जाना होगा, internship प्रोग्राम पे। वहाँ पर आपको गाइडलाइंस और अप्लाई नाउ का दो ऑप्शन मिलेंगे। अप्लाई नाउ पर जाकर के आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर फॉर्म आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में भी जानेंगे। तो दोस्तों प्रत्येक मंथ की फर्स्ट डेट से लेकर के टेंथ डेट तक, मीन्स एक तारीख से लेकर दस तारीख तक प्रत्येक मंथ में आप यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपको ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करना है तो आप यहाँ से फॉर्म डाउनलोड करके कभी भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो आपकी काउंटिंग होगी वो यही माना जाएगा कि अगर एक से दस के बीच में आप भेज देते हैं तो जो नेक्स्ट मंथ है उसमें आपको internship में लिया जा सकता है, और यदि लेट भेजते हैं तो उससे नेक्स्ट मंथ में आपको internship में लिया जाएगा। तो चलिए इस internship के बारे में और दूसरी जानकारियां डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर भारत सरकार के संस्थान सीसीआई अर्थात कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा legal internship या दूसरी जो internship है उनके लिए जारी गाइडलाइंस है। तो दोस्तों जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है वो डिफरेंट टाइप की internship कराता है, लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे legal internship की। तो दोस्तों यहाँ पर legal internship के लिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एज क्या होगी। तो दोस्तों यहाँ पर एज का कोई बार नहीं है, किसी भी एज का जो कैंडिडेट है वो फॉर्म अप्लाई कर पाएगा।
दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि इसका टाइम ड्यूरेशन क्या होगा, कम से कम एक महीने, मीन्स आपको जो legal internship करनी कम से कम आपको एक महीने की internship करनी ही होगी, जिसे कि आप दो से तीन महीने तक बढ़ा सकते हैं, अप टू सिक्स मंथ तक बढ़ाया जा सकता है। और दोस्तों प्रत्येक मंथ में ये जो internship होती है ऑल ओवर पूरा जो ईयर है आपका पूरे ईयर में ओपन रहती है और प्रत्येक मंथ जो है मैक्सिमम फिफ्टीन internship जो होती है या इंटर्न होते हैं उतने लोगों को internship कराई जाती है और उनको सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। सर्टिफिकेट देने के साथ साथ स्टाइपेंड भी मिलता है फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ के हिसाब से, जो जितने महीने की internship करता है। अब बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या होगी दोस्तों। तो एलिजिबिलिटी क्या है, यदि आप थ्री ईयर की लॉ डिग्री कर रहे हैं तो आप सेकेंड ईयर में होंगे या थर्ड ईयर में होंगे तो उस समय आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। यदि आप फाइव ईयर की LLB कर रहे हैं तो जब आप फोर्थ ईयर में होंगे या फिर फिफ्थ ईयर या फाइनल ईयर में होंगे उस समय फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और जो LLM स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पर इस internship के लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि उन्होंने LLB तो कंप्लीट कर रखी है, LLB के बाद वो LLM कर रहे हैं, मीन्स एक प्रकार से अभी स्टूडेंट हैं, वो प्रोफेशनल लाइफ में नहीं गए हैं, तो वही लोग फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। ऐसा नहीं केवल आपने LLB कर रखी है और आगे आप कोई पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसका रीज़न है कि यहाँ जो फॉर्म है उसको आपको वेरीफाई कराना होगा अपने संस्था के प्रिंसिपल से या हेड ऑफ डिपार्टमेंट से जहाँ पर आप स्टडी कर रहे हैं। इसलिए यदि आपने लॉ करने के बाद पढ़ाई छोड़ दी, आप LLM नहीं कर रहे हैं, तो उस समय आप इस internship को नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों अब बात कर ले, जैसे कि मैंने बताया आपकी अप्लाई करने में आप ऑफलाइन फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं और ऑनलाइन भी। और फॉर्म भरने के बाद आपको करना क्या है कि जो भी आपकी डॉक्यूमेंट्स साथ में अटैच कर रहे हैं उनको जो है ईमेल आईडी पर भी इनके भेज देना है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखी गई है। तो देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस कुछ भी नहीं है, सबके लिए पूरी तरीके से फ्री है, आपको कोई भी पैसा पे नहीं करना है। उल्टा आपको यहाँ पर सिखाया जाएगा और सिखाने के साथ साथ स्टाइपेंड भी दिया जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ के हिसाब से। लेकिन जाना सीखने के लिए आपको वहीं पर पड़ेगा, इनका जो हेड ऑफिस है। ऐसा नहीं कि आप उसमें सोचें कि हम घर बैठे ट्रेनिंग कर लें, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। तो दोस्तों इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण जानकारी की बात है, तो देखिए यहाँ पर जो एड्रेस है वो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। यहाँ पर आप जो है फॉर्म को भेज सकते हैं, देख लीजिए। और देखिए फॉर्म के साथ जो एक सबसे महत्वपूर्ण बात करनी है वो है स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ लिखना होगा आपको 200 वर्ड्स का। उसमें आपको बताना होगा कि हम यहाँ पर internship क्यों करना चाहते हैं और हम ही को Internship क्यों करने दी जाए, दूसरे को क्यों नहीं, या मीन्स बहुत सारे लोग वहाँ अप्लाई करते हैं लेकिन हमको ही क्यों दिया जाए, वो रीज़न आपको यहाँ पर बताना होगा बेटर तरीके से। वो रीज़न आप बताएंगे तो आप internship के लिए वहाँ पर आसानी से सेलेक्ट हो जाएंगे। इस प्रकार से दोस्तों ये internship हमेशा खुली रहती है, तो जो भी law स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो LLB के स्टूडेंट्स हों, थ्री ईयर के या फाइव ईयर के या फिर LLM के स्टूडेंट्स हैं, तो सभी लोग यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और जो फैसिलिटीज़ हैं उन्हें भी आप ले सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों देखिए एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो आपका इसी नोटिफिकेशन के लास्ट में दिया गया है। यदि आप फॉर्म ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, यदि आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर के आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।